जी नमस्कर एस्टो तक में आप सब का स्वागत है रविवार का दिन है और आए जानते हैं आने वाला एक सप्ता क्या कह रहा है मैं हूँ दीपक कपूर मेश राशिवालों के लिए स्थिती कुछ ये है कि रिष्टों के प्रती आपका लगाव बना हुआ है कोई प्यार का रिष्टा भी पनपरा है और आप अपनों के लिए भी हर तरह से जागरूख है आने वाले एक सप्ता में लगता है कि आप किसी ऐसे नए मौके की तलाश मे है कि रिष्टों से जुड़ी खुशियों को और कैसे बढ़ाया जा सके रिष्ब राशिवालों के लिए आने वाले सप्ता में घर परिवार में सुख है पर अपनों की चिंता बहुत है आपके मन में क्या सब कुछ ठीक चलेगा क्या कोई जिंदगी में रुकावट तो नह करने में काम करेगी इसलिए अपने ध्यान को और ज्यादा केंद्रित कर लेना होगा उसका फाइदा जरूर मिले कर प्राशिवालों के लिए आने वाले एक सप्ता में आपके मन में बहुत अच्छे विचार बन रहे हैं कि आपको अपनों से जोड़ना है इसी वजह से जिं सफलता भी मिल सकती है करने राशिवाले आने वाले सप्ता में अपने पैसे को उस रूप से नहीं संभाल पारे जिसकी की जरूरत यह और बात है कि आपकी बचत आपकी हर तरह से मदद कर रही है जो अपने आप में बहुत बड़ा शीरवात फिर भी बदलते हुए परिपे हुए है जो आपको हर तरह से मदद ही कर रही है रिश्चिक राशिवालों के मन में आने वाले सप्ता में इच्छाएं बहुत हैं और उन इच्छाओं को पूरा भी करना किसी यात्रह बदलाव से जुड़ी कई तरह की संभावना आपके सामने खुलती चली जा रही है जिकर राशिवालों के हलात मददगारें पर आप फिर भी चिंतित हैं क्योंकि बहुत सारी परिशानियों को एक साथ संभालने की कोशिश कर रहे हैं और इसी चीज से बचने की ज़रूरत हैं तो राशिवालों का लोगों से बढ़ता हुआ तालमेल आपकी जिंदगी में आने वाले एक सब्ता में खुशियां ला सकता हैं यहां तक कि आपकी आर्थिक स्तिती भी आपको हर तरह से मदद ही कर रही है जो आपके रिष्टों पर भी अच्छा असर डाले है तो हर छोटी बात भी पहाड की तरह नजर आईगी इसलिए चुनौती भरा समय है जिसे ब आपक रएटा है जिसे बात भी आपके रही है।